बिहार के पटना में जब से बागेश्वर सरकार के आने की खबर क्या मिली है उसके बाद से पक्ष और बिपक्ष दोनों एक दूसरे से भिड़ते हुए नजार आ रहे हैं अब इसी बीच जो खबर आ रहे है कि क्या बागेश्वर सरकार करेंगे चिराग पासवान को सी एम बनाने की घोश्टना कहा चिराग का सपना होगा सकार नमस्कार आप देख रहे हैं बिहारी नियुज भोजपूरी आईए खबर को भी स्टार से जानते हैं उसके पहले अगर आप मेरे चैनल पर मैं हैं खबर अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें बागेश्वर सरकार याने धिरंद्र सास्त्री के बाद आने के बाद से जैसे ही लोगों को ये पता चला है कि धिरंद्र सास्त्री का आगवन 13 मई को पटना के नौवतपूर में हो रहा है तब से उनके आने के बाद और उनके आने की खबरे सुनने के बाद कहीं न कहीं पक उनका कहना है कि धिरंद्र सास्त्री का कर्ज करम नौबत पूर में नहीं होगा लेकिन वही बजरंग दालवालों ने फुला चैलेंज देते हुए कह दिया है कि अगर उनका प्रोग्राम कोई रोकेगा या फिर बैन करने की बारे में सोचेगा तो हम उसे सबक सिखाएंगे ल क्या बागेस्वर सरकार सीम को सीम की कूर्सी दिलाने के लिए भविश्च्यमाडी करेंगे ये सबसे बड़ा सवाल निकल के आ रहा है और लोगों की इक्षाई भी बढ़ती जा रही है कि क्या चिराग पास्वान को अब की बार धिरंद्र सास्त्री का साथ मिलेगा बागे बजरंग दल को लेकर भी चिराग पास्वान ने बड़ा बयान देते हुए निटीश कुमार को खुला चैलेंज देते हुए कहा था कि अगर उनमें हिम्मत है तो बजरंग दल को बैन करके दिखाएं बता दें कि निटीश कुमार ने बिवादित बयान देते हुए मंत्री बनाने की घोश्टना करेंगे सीयम बनाने की भविश्यवानी करेंगे ये सबसे बड़ा सवाल है और लोगों की उत सुकता इसमें धीरे धीरे बढ़ती जा रही है खबर कैसी लगी कमेंट में जरूर बताईएगा तब तक के लिए धन्देबाद जय हींद जय भारत